अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. आज हम ENG101 का जो असाइनमेंट हमें VU की तरफ से आई है उसका सोल्यूशन करने जा रहे हैं, ठीक है। तो ये असाइनमेंट स्प्रिंग 2023 की है। तो सबसे पहले हम इंस्ट्रक्शन देखते हैं कि इंस्ट्रक्शन हमें क्या दिए गए हैं। Upload the assignment in a proper format, MS Word file, corrupt file will not be acceptable. मतलब वर्ड की फ़ाइल में हो, ये तो हमारे हर असाइनमेंट की इंस्ट्रक्शन में होता है, ठीक है। तो ये जो है हमारा एक तो ये है, दूसरा assignment zoom in zoom out हो, और तीसरा जो है प्लेजरिज्म ना हो, ठीक है। तो प्लेजरिज्म ना हो इसलिए मैं ये आप लोगों को पहले से ही बता दूँ कि कॉपी पेस्ट कुछ नहीं करना, आप लोगों ने जो है थोड़ी बहुत चेंजेस करनी है, सिनोनिम्स एंटोनिम्स इंक्लूड कर देने हैं ताकि जो है उसमें मैचिंग ना आए, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में टॉपिक सेंटेंस हमसे पूछा गया है, ठीक है, कि पैराग्राफ दिए हुए हैं और टॉपिक सेंटेंस हमने बताना है। तो सबसे पहले देखते हैं टॉपिक सेंटेंस होता क्या है। Topic sentence give reader an idea of what the expected in the paragraph. के पैराग्राफ में क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो हमने बताना होता है, वो उसको टॉपिक सेंटेंस कहते हैं। पूरा टॉप पूरा पैराग्राफ किस चीज़ के बारे में। तो हम पहला पैराग्राफ देखते हैं, हमारे पास है the process of creating the barbecue is in our more fun in important than the result. ये सारा जो पैराग्राफ है बारबेक्यू के बारे में कि फैमिली जब मिल के बैठती है, गेट टुगेदर करते हैं, तो कुछ लोग जो है बाहर जाके चीज़ें ला रहे होते हैं, कुछ जो है घर में ग्रिल और टेबल सेट कर रहे होते हैं। तो ये पूरा पैराग्राफ है, इसके हमने टॉपिक सेंटेंस बताने। तो पहला टॉपिक सेंटेंस मैंने बनाया जो है the gathering around the barbecue with the family friends, the barbecue bring together with family. ये भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं कि पैराग्राफ के अंदर से ही आप पॉइंट टॉपिक सेंटेंस बनाएं, आप लोगों को जो सूटेबल लगता है उस पैराग्राफ का टॉपिक वो बना सकते हैं, ठीक है। The process of creating the barbecue ये भी हो सकता है। तो मैंने तीन पॉइंट मेंशन किए, इनमें से आपको जो सूटेबल लगे आप पैराग्राफ का टॉपिक सेंटेंस लिख लिख सकते हैं। उसके अलावा अगर आप इस पैराग्राफ की फ़र्स्ट लाइन भी लिखते हैं तो वो भी टॉपिक सेंटेंस बन सकता है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं, ठीक है। मैं दोबारा कह रही हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि आप उसमें से ही लें। अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट पैराग्राफ की तरफ, ठीक है। इसमें है in the modern world the fast mean of transportation available to the more people to the train nevertheless continue to be popular, ठीक है। तो ये सारा पैराग्राफ जो है हमारा ट्रेन के बारे में है कि ट्रेन कैसे पॉपुलर हुई है, मतलब कैसे वक्त जा बढ़ रहा है तो हमारे पास ट्रांसपोर्टेशन में जो है एडवांसमेंट आ रही है। एरोप्लेन का जगह हम ट्रेन को प्रेफर इसलिए करते हैं कि उसका जो है वो रिज़ल्ट, वो जो टिकट होता है वो चीप होता है, ये सारी बातें। तो इसका हम इस तरह भी बना सकते हैं कि availability of fast mean of transportation, फिर mode of transportation in future ये भी बना सकते हैं, और the train the nearest continue to be the popular first line जो है वो भी बना सकते हैं, ठीक है। तो थर्ड पैराग्राफ की तरफ आते हैं। My mother is neither tall nor heavy but she is the biggest person in my life. ये सारा जो पैराग्राफ है मदर के बारे में है कि वो हमारे साथ कैसे उसने मुझे एक एक स्टेप सिखाया, मुझे अच्छे बुरे की तमीज़ सिखाई, ये पैराग्राफ इसके बारे में। तो आप इसका ये भी लिखते हैं सकते हैं कि important of mother in life, ये कि हमारी माँ की ज़िंदगी, हमारे हमारी ज़िंदगी में हमारी माँ कैसे इंपॉर्टेंट है, ये भी लिख सकते हैं। दूसरा हम जो है पैराग्राफ की फर्स्ट लाइन देखें तो वो भी हम टॉपिक सेंटेंस बना सकते हैं। और थर्ड हमारे पास value of mother in life, ये भी बना सकते हैं, ठीक है। ज़रूरी नहीं कि आप पैराग्राफ के, मैंने जैसे पहले भी बताया है कि पैराग्राफ के अंदर से ही बनाएं, आपको जो सूटेबल लगता है पूरे पैराग्राफ को देके आप वो भी टॉपिक सेंटेंस बना सकते हैं।
फोर्थ आप देखते हैं तो everyone should wear a life jacket when they are in a boat. Life jacket have been proven to save life, ठीक है, ये सारा जो है लाइफ जैकेट के बारे में है। तो लाइफ जैकेट क्या कहती है, प्रूव करती है कि लाइफ को कैसे सेव करें। तो हम इसका टॉपिक सेंटेंस यही बनाएंगे, life jacket have been proven to save life. Third para, fifth paragraph की तरफ आते हैं तो the star system has been a backbone of American film industry since in nine, mid 1910। ये सारा पैराग्राफ जो है स्टार्स के बारे में है कि हम अमेरिकन इंडस्ट्री सिस्टम में स्टार्स की क्या वैल्यू थी। फिर उसके बाद हाई इंपॉर्टेंट कुछ स्टार के नाम मेंशन है, तो आप इसका ये भी बना सकते हैं कि star system of American film industry और दूसरा backbone of American film industry, ये भी बना सकते हैं। और फर्स्ट लाइन जो थी इसकी वो भी बना सकते हैं, ठीक है। अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसमें हमें एक पैराग्राफ, अ, स्टोरी दी गई है और उसमें हमें नीचे कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं कि हमने उनका आंसर देना है, ठीक है। तो मैं स्टोरी रीड नहीं करती, बहुत लेंथी स्टोरी है, आप लोग पढ़ लेना वरना वीडियो लेंथी हो जाएगी। तो मैं आपको इसकी समरी बता देती हूँ कि ये जो है स्टोरी है एक बच्चे और बाप के बारे में कि बच्चे को बाप प्रॉमिस करता है कि मैं आ जाऊँगा और बेसबॉल के लिए आपको ले जाऊँगा, लेकिन वो किसी काम की वजह से नहीं आता। तो जो है वो बच्चा जो है ख़फ़ा हो जाता है इंतज़ार करते करते और उसका दिल भर रहा होता है ना वो टेस्ट सही से कर सकता है, क्लास में अटेंशन भी सही नहीं देता। तो जो है वो उसका, अ, जो टीचर है उससे पूछती है कि क्या बात है, आप अपना दिल का हल्का करो वरना नहीं आपका काम बनेगा, ठीक है। तो ये स्टोरी सारी इस तरह है। तो अब हम आते हैं क्वेश्चन की तरफ कि हमसे सबसे पहले तो उन्होंने कहा है कि इसका टॉपिक बनाएं, ठीक है। तो पूरी स्टोरी जो है आप, मैंने कुछ टॉपिक सेंटेंस दिए हैं, आप इनमें से आपकी मर्ज़ी कोई भी चूज़ कर लें या कोई और अच्छा आपके दिमाग में आता है तो वो भी बना सकते हैं। तो मैंने इसमें लिखा हुआ है writing in the dark, a story, a son journey to heal, ये भी हो सकता है। Broken promise and the power of communication भी हो सकता है। Lesson learning, finding resolution of family relationship और the burden of unfulfilment promise, the son story, ये भी हो सकता है। आपकी मर्ज़ी, आप इनमें से कौन सा बनाते हैं, ठीक है। तो ये आप पे डिपेंड करता है, आपको कोई अच्छा लगता है कुछ और तो वो भी बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो what is author purpose, ठीक है। हमारे पास ऑप्शन है इंटरटेन, इन्फॉर्म और परसुएड। तो ये स्टोरी बिल्कुल भी इंटरटेनमेंट पर नहीं है क्योंकि इसमें कोई भी फ़नी चीज़ नहीं थी, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन देखें तो डज नॉट प्रोवाइड है, उम, इन्फॉर्म का है, does not provide factual information और education the reader about specific topic, ठीक है। इसमें आप खुद लोग देख लें कि इस स्टोरी में कोई भी इंफॉर्मेशन हमें नहीं दी गई। एक स्टोरी ये बताई गई है बाप और बेटे के रिलेशनशिप के बारे में, उसके इमोशन के बारे में। इसमें तो कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई कि रिप्रोडक्शन की इन्फॉर्मेशन है या प्रोडक्ट, फर्टिलाइजेशन की है या इस तरह की कोई इन्फॉर्मेशन तो हमें नहीं दी गई ना इस स्पेसिफिक टॉपिक के बारे में, ठीक है। तो परसुएड हमारे पास है portray emotion and experience the some individual और मे बी रिलेटेड, ठीक है। तो हमें इसमें क्या किया है, पोर्ट्रे की हुई है इमोशन और एक्सपीरियंस किया हुआ है किसी बंदे का, तो ऑप्शन सी इसमें करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है what is genre of the text. तो हमारे पास ऑप्शन है नॉन फिक्शन, फिक्शन और है फोकलोर, ठीक है। तो हमारे पास नॉन फिक्शन वो स्टोरी होती है जिसमें हम प्रेजेंट इवेंट के बारे में डिस्कस कर रहे होते हैं, तो इसमें प्रेजेंट इवेंट तो कुछ भी नहीं था, ठीक है। दूसरा देखें तो हमारे पास फिक्शन है, fiction based on author imagination कहते हैं। फिक्शन वो चीज़ स्टोरी होती है जिसमें ऑथर की इमेजिनेशन को बेस करते हैं, बेस होती है स्टोरी। तो हमारे पास इसलिए ये ऑप्शन ठीक है क्योंकि ये स्टोरी बेस है ऑथर की इमेजिनेशन पे। और थर्ड हमारे पास आता है रिलेटेड टू ट्रेडिशनल स्टोरी, तो ये कोई स्टोरी ट्रेडिशनल नहीं थी, हिस्ट्री पे रिलेटेड नहीं थी, इसलिए ऑप्शन बी करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है कि mention the narrator point of view after reading the text. तो इसमें हमारे पास क्वेश्चन है, ऑप्शन है हमारे पास फर्स्ट पर्सन जिसमें आई और मी के बारे में होता है। सेकंड हमारे पास सेकंड पर्सन वो होता है जिसमें हम दूसरे बंदे को, दूसरे बंदे के बारे में स्टोरी बताएं। और थर्ड पर्सन हमारे पास थर्ड पर्सन ओमनियन होता है कि हम दो बंदे हों और उसमें एक बंदे की हम स्टोरी और फीलिंग डिस्क्राइब करें हों, दूसरे बंदे की हम इमोशन को ना डिस्कस करें हों, तो इसलिए हमारे पास थर्ड ऑप्शन इसमें करेक्ट है। नेक्स्ट देखिए तो what is the tone of the writer. तो हमारे पास थ्री ऑप्शन है, आयरॉनिक, सटायरिकल और ग्लूमी। आयरॉनिक वो टोन होती है जिसमें फ़नी होते हैं, जोक वगैरह होते हैं, तो ये टोन बिल्कुल नहीं थी। सटायरिकल हमारे पास टॉन्टिंग वाली टोन होती है और ग्लूमी हमारे पास सैड टोन को कहते हैं। तो ऑप्शन सी इसमें करेक्ट है, ठीक है। होप सो आपको समझ आई होगी, असाइनमेंट की कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अच्छी लगी हो वीडियो तो काइंडली लाइक कर दें, शेयर कर दें और कमेंट ज़रूर कर दें और सब्सक्राइब कर दें। मेरा न्यू चैनल है तो आप लोगों को न्यू जीडीपी और असाइनमेंट के सोल्यूशन प्रोवाइड हो जाएंगे।